आज की Recipe है baingangosht की। अज्जा दरकार हैं। एक पतीली लेंगे, तेल आधा कप, प्याज एक दरमियानी। प्याज को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। प्याज को जब तक फ्राई करना है जब तक हल्की गुलाबी ना हो जाए। ज़ीरा एक टेबलस्पून। अच्छी तरह से फ्राई कर लें। प्याज को जब तक फ्राई करना है जब तक लाइट ब्राउन ना हो जाए। गोश्त 750 ग्राम, अदरक लहसुन पेस्ट दो टेबलस्पून। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। नमक हस्बे ज़ायका, हल्दी आधा टीस्पून, पिसी लाल मिर्च डेढ़ टेबलस्पून, पिसा धनिया दो टेबलस्पून। अच्छी तरह से सब सामान को मिक्स कर लेंगे। गोश्त को दो से तीन मिनट अच्छी तरह से मसालों में पका लें। पानी चार टेबलस्पून। अच्छी तरह से मसालों को भून लेना है। मसालों को जब तक भूनना है जब तक तेल अलग ना हो जाए। पानी चार कप। ढक्कन लगा के गोश्त को 50 से 60 मिनट के लिए पका लेंगे जब तक गल ना जाए। टमाटर तीन दरमियाने। ढक्कन लगा के 8 से 10 मिनट के लिए पका लेंगे। Baingan 500 ग्राम। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ढक्कन लगा के 5 से 6 मिनट के लिए पका लेंगे। baingangosht को जब तक पकाना है जब तक तेल अलग ना हो जाए। हरी मिर्च दो टेबलस्पून, अजवाइन आधा टीस्पून। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हरा धनिया दो टेबलस्पून, लीमू रस दो टेबलस्पून। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। baingangosht तैयार है। मज़ेदार ज़बरदस्त baingangosht आप सर्व करें चावलों के साथ।